मैं मांकेट जा रही हूं, साथ में चलना है क्या? क्या? बाजार साथ में चलना है क्या? यहां आसकिंगी टू काम? कल गाड़ी से उतार दिया, आज साथ चलने को कह रही हो, ठीक हो न? सर जी, ज्यादा मत सोचो, तुम्हारे ही काम से जा रही हूँ, इसलिए पूछ लिया, आप लोग तो भगवान हो, रहोगे जाओगे कोई आइडिया नहीं, इस टाइम ओमलेट ही बन सकते हैं, इसलिए बुवा ने अंडे लाने को बोला है, मुझे थोड़ा काम है, यहां की स क्या हुआ, हस क्यों रही हो, इसी चलोगे, तो क्या, आम कमफटिबल, क्या तुम तीनों घर में चट्डी पहन कर घूमते हो, चट्डी नहीं है, शौट्स, गर्मी है, और वैसे भी, आम कमफटिबल, कोई प्रॉब्लम है क्या, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, पर यहां क या इंजीनियर, यहां पर सब की सोच एक जैसी है, ब्रॉइलर चिकन जैसी, यहां पर पढ़ाई करेंगे, और अमेरिका भाग जाएंगे, सब पैसे की माँ है, तुम्हें पैसी पसंद है, तुम्हें पैसी मिलते हैं क्या, ने मतलब बिना पैसो के अंडे कैसे लोगी, अर कौन सी सदी की बात कर रहे हो, एडवान्स मनो, तुम्हारा भाई तो देखता होगा, नहीं, वो तो बिल्कुल नहीं देखते, कौन सी जमाने के हो, फिल्म में नहीं देखते, दीदी तो फिल्मी कीडha है, अरे उन्हें कौन मना कर रहा है, जो देखना देख सकती है, तु इस तरफ दारू और गर्ल्फ्रेंड्स वाट क्या पुछ रही हो यहां भाईया की शादी हो रही है मेरी नहीं लेना है तो उनका इंटर्व्यू लो वैसे भी पीना बुरी चीज होती है नशे में गर्फ्रेंड के साथ कुछ हो गया तो रॉंग थिंकिंग अच्छा तो कुछ गलत होने के लिए तुमारी कोई गर्फ्रेंड्स है बोलो ना शर्मा क्यों गए मेरे बार में छोड़ो अपने बार में बताओ अगली कल्चा बी एसी देश का पेड़ भरते हैं है क्रिकेट इसे पकड़ो मैं खेल कर आता हूं पुछे अखिला छोड़कर जाओगे क्या मैं टाइम पास की चीज हो बत दिन होगा खेले हुए तुमागे जाओ ना मैं खेल यह लीजे ना बहुत टेस्टी है यह बस बस एक ओमलेट और लू बिटा अहां थांक्स ए कौन है वो दूले का भाई है कौन है बुची एट मस्ता यार गरेंठ है शौक लग जाएगा यह भागने वालो में से हैं ब्रॉयला चिकेन जैसा वो भी अमेरिका में हमारे लाइक नहीं है पर है तो हैंसम है मेरे अंकल हैदराबाद में रहते हैं आगे की सारी बात वो करेंगे अहां चिंता मत कीजिए मुझे रेनू बहुत पसंद है रेनू हमें एक हफ्ते में अमेरिका लोटना होगा तब तक अगर शादी अच्छा इतनी जल्दी क्या लड़की भाग जाएगी अगर रेनू को प्रॉब्लम ना हो तो एक हफ्ते का तो सवाल ही नहीं हमारे एक्जा इसके बाद पता नहीं कब आना होगा बस यही छोटी सी रिक्वेस्ट है एक हफ्ता मुझे थोड़ा आचार मिलेगा इस बेवकूफ की तो टाइमिंगी बेकार है तीदी थोड़ा आचार देना ए भानू जी बुआ जल्दी से लक्ष्मी चाची के घर जा और आचार लेकर यह पकड़ और जल्दी से आना हा जा जल्दी जा दिमाग है के दही इतनी बारिश है बानू संभल के जाना हा दीदी कहा गए यह सब यह क्या मैं इतनी मेहनत करके इतनी बारिश में अचार लेकर आई और यह लोग चले गए बताऊंगी जाने दुना अ उन्हें ही सब क्या पता अच्छा अभी से साइड ले रही हो बुद्धु हो तुम मैं जाकर क्लास लेती हूं बानू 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 रुख्जा बापा ने कहा है बात करने को प्लीज रुख्जा मुझे टेंशन हो रही है मतलब उनके बारे में एह क्या बोलोगी उ पापा को बहुत पसंद हो, शादी में देर हो सकती है, शादी तो कभी भी हो सकती है. यह सब तो बकपास करना, हीमत, पलेज। पसंद है तो सीधा बोलो ना. हाहा? तुम्हें पापा को रोज उनकी दबाई देनी होगी. एना अच्छे. पच्छाकर पापको बता दियुं पापा? पापा? दीदी को रहका पसंदा उन्होंने हां कहती यह क्या भचपना है, ज़रा शांती रहत है भचपना थोड़ी है, दीदी की शादी है बेटा, ज़रा इधर आना रेनु मेरी प्यारी बच्ची है बाबा इसे बहुत प्यार करते है शादी में देर हुई तो चलेगा और शादी का क्या, वो तो कभी भी हो सकती है बेटा तो मच्छे से सोच लो, उसके बाद जवाब देदा बापा, मैंने यही सब तो कहा था मैंने भी यही पूछा था आप और मैं एकदम सेंटू सेंग, मैंने पूछा था ना, बता, बता बेटा, फिर तुमारी दीदी ने क्या कहा? दीदी ने हां कहा, बसंद ऐसा का अब बस कर मेरी सोने की गुडिया, किसी की नजर ना लगे बेटा, मैं बहुत खुश हो, लड़का वाकई में बहुत अच्छा है पर हां, तुम चली जाओगी, तो मेरी दवाई का क्या होगा? मैं तो यही हो ना, हो ना जाओ, तुम जा सकती हो, मैं, पापा और बसंदोनो आप भी दोना चल छोड़ अब टेंशन हो रही है पापा, एक हफ्ते में मैं चली जाओँगी पापा सर्फ लड़कियां ही घर छोड़ कर क्यों जाती है पता नहीं, ये रूल किस ने बनाया है, ये तो चीटिंग है, बहुत बड़ी चीटिंग, धोका तुझे भी एक दिन जाना पड़ेगा सब कुछ छोड़के कभी नहीं, मैं कभी नहीं जाने वाली शादी के बाद भी मैं जहाओँगी मैं तो अपना कमरा छोड़ कर भी कही नहीं सोँगी मैं अभी बता रही हूँ पापा, मैं आपका बेटा हूँ अमेशा रोंगे तुमने कहता ना सेर कराओगी कब कराने वाली हो तुम जानती हो ना यह तुम्हारी जिम्मेदारी है हम मैमान है इसकी टाइमिंग इसकी तरह ओफ है अभी बताती हूँ अच्छा हुआ याद दिलाया हमारे यहाँ एक पुराना मंदिर है मासत है वो, चलोगे अच्छा, पुराना मंदिर, कूल आप पर सुभा सुभा उठना पड़ेगा, वो भी तीन बजे वो क्यों? यही तो परमपरा है, तुम अमरी की लोग कर पाओगे याया, नो प्रॉब्लम ठंडे पानी से नहाना ओके सर से पैर तक ओके धोती पहननी पड़ेगी तुम्हें वो जैसे तिरुपती में पहनते है धोती मैं दूंगी ना ओके अब तुम आराम से सोजा ठीक, तीम बजे उठना अच्छे से सोना गुड़ नाइट यह चपकलिया मुझे कुछ कहा ने ने वो जैट लग हुआ है नीद नहीं आ रही है अच्छे से ना आता रहा तो निमोनिया से मर जाओंगा अच्छा वा किसी ने देखा नहीं मरना मैं किसी को मुझे दिखाने के लायक नहीं रहता बेटा तुम कहीं जा रहे हो क्या तयार हो कहीं बस यहीं मंदिर तक नमस्ते आओ वाँ व्यूद बिगा शोवब्हें ही नुदक संखरों, यही दूला है अच्छा सुनो, शादी भले देल से कर रहे हो पर भच्चे करने में देरी मत करना चीक है न? नहीं दूला मेरे झालो जो जो जोगी हो उते हिपि red на-на-на-на-n la-la-la-la-la-la झाले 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 झाले, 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 झ मेरा हाथ क्यों पकड़ा तुमने तो कहा था तीन बज़े उठना नहां लेना अच्छा हां मैं भूल गई आंक नहीं खुली फिर कभी देख लेंगे वैसे मजाग करना अच्छी बात नहीं है तुम्हारी वज़े से धोती पहन ली वाव धोती में बहुत क्यूट लग रहे हो हवादार भी रहती है ना पॉइंट वो नहीं है इतनी चीटिंग धोका कॉंस्पिरसी पहले तो चिपकलियों की वज़े से मुझे नहीं आ रहे थी और अच्छा जब तुमने अचार लानी को कहा था तब क्या मैं इतनी मेहनत करके लाई किसी ने खाया तुम्हारे दिमाग में वो था बुआ को बता आया होगा ना अब बूलबू आखो वैसी मस्त दिख रहे हो इसमें एस सेटिफिकेट वाली भी है देखनी है क्या वाह इंडिया की लड़किया बदल गई है लड़किया नहीं सिर्फ लड़की भानुमती एक सिंगल पीस दो कास्ट और दो जगा की हाइब्रेड लड़की ये दो मुझे पागल कर देगी